हेलो दोस्तों, welcome to iq gyan। तो आज हम फोर्थ मई का Hindu Newspaper analysis देखेंगे। तो कल का हमने स्किप कर दिया था क्योंकि कल जो है कुछ इंपॉर्टेंट नहीं था, सारा पॉलिटिकल न्यूज़ था। जो इलेक्शन का रिजल्ट आया था दो तारीख को, उसको लेकर पूरा जो एडिटोरियल्स या जो भी था वो पॉलिटिकल था। तो आपका कल का पेपर जो है आ, बिल्कुल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं कहूँ तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं था उसमें, इसीलिए कम हमने आपका टाइम बचाने के लिए उसको नहीं किया कल। तो आज फोर्थ मई का हम न्यूज़पेपर एनालिसिस देखेंगे हिंदू का, एडिटोरियल्स और जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उसी को हमने रखा है, बाकी न्यूज़ को हम नहीं रखते हैं ताकि आपका जो समय जो है वो बचे और जल्द से जल्द जो आप इंपॉर्टेंट है उसी को आप ध्यान दें और उसी को आप अपना नोट्स में रखें। बाकी न्यूज़पेपर को आप एक बार देख सकते हैं फिर से, तो आपको समझ में आ जाएगा। उतना कुछ बाकी न्यूज़ जो है वो आपके एग्जाम के लिए, चाहे वो ऑब्जेक्टिव हो, प्रीलिम्स हो, मेंस हो, उसके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। इस चैनल को जरूर आप सब्सक्राइब कर लें, अगर आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके आप जो बेल आएगा, आपको एक आइकन आएगा, बेल नोटिफिकेशन को आप जरूर दबाएं ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन आ जाए। और बाकी इकोनॉमिक्स का, पॉलिटी का, एनसीईआरटी जो वीडियोज़ हैं उसको आप जरूर देखें। जुडिशियल सिस्टम पे हमारा वीडियो है, कॉलेजियम सिस्टम क्या होता है, टाइप बैंकिंग पे सिस्टम क्या है, तो उस सब वीडियो को जरूर देखें ताकि आपका प्रिपरेशन जो है वो आप आसानी से और घर बैठे ही आप चीज़ों को समझ सके। तो पहला जो इंपॉर्टेंट न्यूज है, local issues local issues crucial to voters across state survey. तो ये बेसिकली जो है एक सर्वे किया जा रहा है, आ, किया गया था आ, सी सी एस डी एस और लोकनीति ने। आ, उन्होंने बेसिकली पोस्ट इलेक्शन जो है, पोस्ट पोल जो है वोटिंग के बाद सर्वे कंडक्ट किया सारे स्टेट्स, पांचों स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी में। चार स्टेट्स थे अभी, और ये पुदुचेरी यूनियन टेरिटरी में इलेक्शन हुआ था। तो इसमें जो बेसिकली देखा गया लोकल फैक्टर इंपॉर्टेंट था डिसीजन मेकिंग में। इसमें मैंने इसलिए रखा है क्योंकि सर्वे जो है बहुत सारे आपका ऑप्शनल में आ, सर्वे एक पॉइंट है, आपका एक टॉपिक है, जैसे सोशियोलॉजी ऑप्शनल में हो गया, बहुत बार स्टेटिस्टिक्स में पूछा जाता है। तो ये सैंपल सर्वे कैसे होता है और कैसे आप उसको करते हैं, उसका एक तरह से आपको केस स्टडी आप इसमें दे सकते हैं कि, कि कहीं पे एक सैंपल सर्वे हुआ है तो उसमें कैसा देखा गया, तो उस केस स्टडी के तौर पे आप सैंपल सर्वे को लिख सकते हैं। यहाँ पे जो इन्होंने मेथोडोलॉजी बताई है, आ, ये जनरली ये एक वीक तक शायद चलेगा, ये आ, इनका जो अपना न्यूज़ है, क्या मेथोडोलॉजी इन्होंने अपनाया है, सर्वे कैसे कंडक्ट किया है, सैंपल साइज क्या था और मेथड ऑफ वेइंग रेस्पॉन्सेज, तो ये सब इन्होंने बताया है। तो जिसको आप जो है केस स्टडी के तौर पे अपने ऑप्शनल में अगर आपको है ये सब्जेक्ट तो उसमें आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पे मेथोडोलॉजी जो है एडिटोरियल्स के पार्ट में बताया गया, ओपेड जो सेक्शन है, तो इन्होंने इसे बताया कि हमने जो है सैंपल सर्वे कब किया, तो टाइमिंग आपको देखना होगा, किसी सर्वे आप कर रहे हैं तो कब आपको करना है, किस समय सही है। उसके अलावा इन्होंने multi stage systematic random random sampling का मेथड यूज किया है। अलग अलग मेथड होता है सैंपलिंग करने का, कि सर्वे मान लीजिए आपको करना है किसी एरिया में, तो किसको आपको सर्वे करना है, आपका जो टारगेट कौन होगा, तो उसको आप कैसे करेंगे, क्योंकि सारे पॉपुलेशन को तो आप सर्वे नहीं कर सकते हैं। तो उसको जो निकालने के लिए सैंपलिंग का मेथड अलग अलग होता है। तो इन्होंने multi stage systematic random sampling का मेथड अपनाया था।
इसमें कैसे किया इन्होंने, randomly selected using probability proportional to size method. तो प्रोबेबिलिटी प्रोपोर्शनल साइज मेथड के बेसिस पे इन्होंने रैंडमली सेलेक्ट किया कंस्टिट्यूएंसीज को, जो जितनी सारी कंस्टिट्यूएंसीज है उसमें किस कंस्टिट्यूएंसी में हम जाएंगे और सर्वे करेंगे। जैसे हम देख रहे हैं आ, आसाम में 35 कंस्टिट्यूएंसी इन्होंने चूज किया, केरला में भी, तमिलनाडु में 40, वेस्ट बंगाल में 50 कंस्टिट्यूएंसी में इन्होंने सर्वे किया। इसके अलावा फिर उसके बाद कंस्टिट्यूएंसी हो गया, उसके बाद पोलिंग स्टेशन कैसे करना है, तो 4 polling station within each of the sample constituency. तो 4 पोलिंग स्टेशन सभी के अंदर में पचास टू फोर टाइम्स यहाँ पे जो पोलिंग स्टेशन इन्होंने फिर कवर किया। ये भी इन्होंने सिस्टमेटिक रैंडम सैम्पलिंग मेथड से चुना कि कौन सा पोलिंग स्टेशन इनको चाहिए। ईच पोलिंग स्टेशन के अंदर में 40 वोटर्स को इन्होंने लिया, रैंडमली सेलेक्टेड किया। Of this 40, 25 in 25 interviews were targeted. इसमें से 25 इंटरव्यू इन्होंने टारगेट किया, 25 इंटरव्यू इन्होंने किया। अब देखते इसके बाद इंटरव्यू जो है फेस टू फेस हुआ, कैसे करना इंटरव्यू का भी अलग अलग मेथड होता है, आपने पढ़ा होगा ऑप्शनल में, सोशियोलॉजी जैसे मान लीजिए आपका ऑप्शनल है और बाकी सब्जेक्ट्स में भी ये कैसे इंटरव्यू होता है, तो फेस टू फेस इन्होंने इंटरव्यू किया। इंटरव्यू को कैसे अच्छा बनाना है, तो क्वेश्चनर को जो आपने डिजाइन किया स्टैंडर्डाइज सेमी स्ट्रक्चर वन था और लोकल लैंग्वेज में इन्होंने किया। जैसे कि यहाँ आप देख रहे हैं आसाम में इन्होंने आसामी या बंगाली में आ, वो क्वेश्चनर को प्रिपेयर किया था क्वेश्चंस को, केरला में मलयालम को कि वहाँ का लैंग्वेज है, तमिलनाडु में तमिल में और बंगाल में वेस्ट बंगाली में। इसके अलावा इंटरव्यू ड्यूरेशन कितना था, तकरीबन 35 मिनट का ऑन एन एवरेज था, जितना क्वेश्चन था उस हिसाब से इन्होंने देखा। Achieve raw sampling been the achieve raw sample has been weighted by, और जो रॉ सैंपल इन्होंने लिया कितना लोग करना है हमें पॉपुलेशन को, उसको भी उन्होंने gender, religion, locality, caste group के बेसिस पर, सेंसस डेटा के बेसिस पर इन्होंने किया। तो यहाँ आप देख सकते हैं सोशल प्रोफाइल के बेसिस पर उन्होंने अपना जो है टारगेट जो है उसको चूज किया कि ट्वेल्व यहाँ पे देख रहे हैं एससी कितने थे, एसटी हर स्टेट में अलग अलग था, Hindu population, Muslim population, religion के बेसिस पे किया, वीमेन जेंडर के बेसिस पे किया इन्होंने, अर्बन रूरल जो लोकेलिटी के हिसाब से उन्होंने किया इसको। तो ये बेसिकली सैम्पलिंग मेथड बताता है, इसको आप केस स्टडी में यूज कर सकते हैं कि कैसे हमें सैम्पलिंग करना चाहिए ताकि वो जो सर्वे है वो फ्रूटफुल हो, सही सर्वे हो, उसके लिए सैम्पलिंग का मेथड क्या अपनाना है, कैसे करना है, तो ये इन्होंने बेसिकली इससे आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट आपका आर्टिकल है ICMR to get royalty from Covaxin sale. तो ये जो कोवैक्सीन जो वैक्सीन एक वैक्सीन है जो इंडिया इंडिजिनस वैक्सीन है, इसको ज्वाइंटली डेवलप किया था आपका भारत बायोटेक और आईसीएमआर जो हमारा ये गवर्नमेंट लेबोरेटरीज एक तरह से है, इंस्टीट्यूशन है। तो इसमें जो है जो एमओयू साइन हुआ था उसके हिसाब से जितना भी सेल होगा उस पर आईसीएमआर को रॉयल्टी पेमेंट्स मिलेगी। ये आईपी का पार्ट है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को, जिसको ऑलरेडी हमने डील किया है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जैसे कि आपका पेटेंट हो गया, कॉपीराइट हो गया, ट्रेडमार्क्स हो गया, तो उसको बेसिकली ये आईसीएमआर जो है, क्योंकि भारत बायोटेक के साथ जो है साथ में इन्होंने वैक्सीन डेवलप किया था, तो एज पर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इनको जो है कुछ उसमें जो, क्योंकि आपने जो साथ उसमें किया है तो आपका कुछ इन्वेस्टमेंट उसमें लगाया है, इसलिए जो है रॉयल्टी पेमेंट इनको दिया जाएगा भारत बायोटेक की तरफ से, जितना भी सेल का पैसा आता है तो प्रॉफिट।
इसी के बारे में कि रॉयल्टी पेमेंट क्या होता है ये आप समझ सकते हैं कि बेसिकली कहाँ पे यूज होता है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी केस में यूज होता है। रॉयल्टी क्लॉज था ऑलरेडी आईसीएमआर का on net sales and other clauses like prioritisation of in country supply. ये जो एमओयू साइन हुआ था आईसीएमआर और इनके बीच में, तो इसमें यहाँ पे लिखा गया है कि पार्टनरशिप जो हुआ था इसमें से कुछ चीज़ों में बारह एक्टिविटी टोटली इन्होंने कंडक्ट किया। बारह इसमें जो वैक्सीन को डेवलप करने के लिए बारह इन्होंने स्टेज लगा, जिसमें क्लिनिकल और प्री क्लिनिकल स्टडीज इन्वॉल्व है। पांच जो है उसमें स्टेजेस में पूरा जो है भारत बायोटेक ने इसको फंड किया और बाकी एक्टिविटीज जो है आईसीएमआर ने इसको फंड किया। ये डिटेल आपको इससे आप समझ सकते हैं कि वैक्सीन बनाने के लिए, डेवलप करने के लिए क्या क्या स्टेजेस लगते हैं, इन चीज़ों से आप समझ सकते हैं। फिर आईसीएमआर ने इन चीज ये चीज़ें जो है आईसीएमआर ने अपना सपोर्ट किया, आईसीएमआर ने फंडिंग की इसकी, और इस कारण से बेसिकली इनके ऊपर में जो बेसिकली डिवीजन ऑफ जो प्रॉफिट होगा वो कैसे होगा वो इस पर डिसाइड किया गया। तो ये पूरा वैक्सीन की आईपी प्रॉपर्टी क्या होता है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, इससे आप समझ सकते हैं। और क्या क्या जो वैक्सीन एक डेवलपमेंट के लिए डिटेल में क्या क्या स्टेजेस लगते हैं, क्या क्या उसमें काम होता है, कैसे कैसे वो बढ़ता है, वो पूरा आपको दिख जाएगा यहाँ पर। जैसे कि प्री क्लिनिकल सेफ्टी आपने देखा, टॉक्सिसिटी स्मॉल एनिमल्स में उसको टेस्ट करके देखा पहले, फिर फेज वन क्लिनिकल ट्रायल का तीन फेज होता है, फेज वन टू और थ्री, ये इन्होंने फंडिंग किया। इसमें क्या होता है बेसिकली आप साइट्स को फंड करते हैं, क्लिनिकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन को फंड करते हैं जो कि रिसर्च कंडक्ट करेगा, ट्रायल करेगा, मॉनिटर करेगा, इंश्योरेंस देगा किसी को कुछ अगर हो जाता है तो, लेबोरेटरी टेस्टिंग, ये सारा कुछ था। आईसीएमआर ने भी उसमें कुछ किया अपना, जैसे वैलिडेशन किया आपका, वैक्सीन स्ट्रेन कैरेक्टराइजेशन किया कि कौन सा वैक्सीन स्ट्रेन है। आ, तो ये सब बेसिकली जो है आप एक पूरा डिटेल प्रोसेस यहाँ पे बताया गया है वैक्सीन डेवलपमेंट के लिए। इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं कि क्या क्या स्टेजेस होते हैं। नेक्स्ट हम मूव करते हैं नो जीएसटी और import of vaccine medical oxygen. तो ये गवर्नमेंट का इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया था कि जो वैक्सीन या मेडिकल ऑक्सीजन जो आप इंपोर्ट कर रहे हैं उस पर ये जीएसटी जो है नहीं लगेगा। ये एडहॉक डिसीजन है क्योंकि जीएसटी काउंसिल अभी कन्वीन नहीं हुआ है, तो गवर्नमेंट के पास, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर है जिसके अंदर इन्होंने तीस जून तक इसको एग्जेम्प्ट किया है जीएसटी से। तो ऑलरेडी कस्टम ड्यूटी और हेल्थ सेल से इसको एग्जेम्प्ट कर दिया गया था पहले ही, और अब जो है आईजीएसटी से भी इसको हटा दिया गया है, आईजीटी आईजीएसटी नहीं लगेगा। लेकिन won't be available for domestic companies or charity importing these item if they are purchasing them। तो अगर आप परचेज करके मंगा रहे हैं तो आपको ये जीएसटी देना होगा, अगर आप इसको डिस्ट्रीब्यूट फ्रीली भी कर रहे हैं तब भी। तो अगर आपको गिफ्ट के तौर पे मिल रहा है वहां पर received free of cost for free distribution, तो आपको फ्री में मिल रहा है, आप फ्रीली डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, तब आपको भी जीएसटी नहीं लगेगा। अगर आप खरीद के मंगा रहे हैं तो आपको जीएसटी उस पर देना होगा। ये क्लैरिफिकेशन गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है। तो इसके लिए स्टेट चीफ सेक्रेटरी को उन्होंने कहा है, और जो ग्लोबल डोनर्स है जो फ्रीली देना चाहते हैं यहाँ पर, तो उनको रजिस्टर करना होगा स्टेट के साथ, ताकि उनको रिलीफ जो है जीएसटी का मिल सके। तो ये पूरा पूरी प्रक्रिया है। जीएसटी के बारे में आप ऑलरेडी जानते ही होंगे, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, इसमें अलग अलग कैटेगरीज है, जितने भी सामान है उसको अलग अलग कैटेगरी में रखा गया है, अलग अलग टैक्स लगता है, बारह परसेंट, अठारह परसेंट, अट्ठाईस परसेंट, और उस बेसिस पर ये जीएसटी काउंसिल जो है वो टैक्स रेट डिसाइड करती है समय समय पर, उसको रिवाइज किया जाता है। तो ये मोटा मोटी जीएसटी के बारे में, इसके बारे में और वीडियो करूंगा बाद में। आ, तो आप, मेरा इकोनॉमिक्स का जो प्लेलिस्ट चल रहा है उसमें हम आगे इस जीएसटी पर भी वीडियो करेंगे डिटेल में। तो ये तब तक आप जीएसटी को वैसे आपने ऑलरेडी जानते ही हैं, न्यूज में आता है तो, तो इसको अभी जो है एग्जेम्प्ट किया गया है कुछ आ, समय के लिए। नेक्स्ट आपका जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, please seeks to regulate cost of HRCT test for COVID nineteen. तो ये मैंने इसलिए रखा है कि एचआरसीटी टेस्ट क्या होता है। बेसिकली ये high resolution computerised tomography, basically CT scan आप जानते होंगे, जो आप जाते हैं तो सीटी स्कैन जो होता है चेस्ट का, तो उसका जो एक और एक हायर ग्रेड है एक तरह से कर सकते हैं, हाई रेजोल्यूशन इसमें आता है, इमेज जो है जो आता है वो हाई रेजोल्यूशन का इमेज आता है, अच्छी इमेज आती है। ये बेसिकली जो और है ना सही से देखने के लिए कि लंग्स में आपको इन्फेक्शन है कि नहीं है, उसके लिए इसको रिकमेंड किया जा रहा है बहुत जगह पर, क्योंकि देखा जा रहा है कि आरटीपीसीआर से जो है फॉल्स निगेटिव ज़्यादा आ रहे हैं, बहुत सारे टेस्ट जो है निगेटिव आ रहे हैं, जबकि पेशेंट में ये सिम्टम्स रहते हैं। तो इसको लेकर के सुप्रीम हाई कोर्ट में बेसिकली याचिका दायर की गई थी कि इसका टेस्ट का जो दाम है, कॉस्ट है, उसको रेगुलेट किया जाए। अभी जो है तकरीबन पाँच हज़ार से साढ़े छः हज़ार लग रहा है टेस्ट, अगर कहीं आप कराते हैं दिल्ली में, तो इसको रेगुलेट कराने की के लिए एक अर्जी दायर की गई, प्ली दिया गया है हाई कोर्ट में। Use for detecting presence and severity of COVID infection in lungs of patient. तो इसलिए ये टेस्ट को रिकमेंड किया जा रहा है दिल्ली में बहुत जगह। कल जो है बेसिकली डायरेक्टर एम्स जो है उन्होंने भी कहा था कि सीटी स्कैन आप कम से कम कराएं, क्योंकि सीटी स्कैन जो है काफ़ी घातक हो सकता है, कैंसरस है, उसमें बेसिकली एक्सरे आप उसको यूज कर रहे हैं, तो कम से कम आप सीटी स्कैन को यूज करें, रेफर करने के लिए भी कहा था इन्होंने। तो H R C T scan basically होता क्या है, ये जैसे मैंने कहा हाई रिजोल्यूशन है, तो ये टाइप ऑफ सीटी स्कैन है जिसमें कि कुछ स्पेसिफिक टेक्निक्स हम यूज करते हैं ताकि रिजोल्यूशन जो इमेज का अच्छा हो सके, मतलब लंग्स का जो इमेज आ रहा है, इमेज जो आ रहा है देखने के लिए एक्सरे वो आपका उसको और अच्छा कर सके, ताकि अच्छे से आपको समझ में आए कि उसमें इन्फेक्शन है या नहीं है। तो वेरियस हेल्थ प्रॉब्लम और दूसरे हेल्थ प्रॉब्लम में काम आता है। अभी जो बेसिकली कोविड इन्फेक्शन को लेकर के लंग्स डिजीज को देखने के लिए ये काम आ रहा है। इसमें क्या किया जाता है, बेसिकली कुछ कुछ चेंजेस किया जाता है, टेक्निकल चेंजेस, जैसे कि अपने स्लाइस जो है वो जो आप स्लाइस लगाते हैं बेसिकली एक एक्सरे प्लेट टाइप का जो, उसको उसका विड्थ को कम कर दिया जाता है ताकि इमेज अच्छे से आ सके। High spatial resolution imaging reconstruction algorithm को आपने चेंज कर दिया, और अलग अलग कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको जानने की जरूरत नहीं है। तो बेसिकली ये क्या है, H R C T scan, C T scan का ये एक अपग्रेडेड कर, कर, कर सकते हैं आप पार्ट है। <clears throat> नेक्स्ट आपका जो एडिटोरियल पे हम आ जाते हैं, under reporting does hurt COVID fight. तो ये बेसिकली उन्होंने कहा है कि अंडर रिपोर्टिंग का डेटा जो हो रहा है, डेटा जो अंडर रिपोर्ट हो रहा है, कितने पॉजिटिव आ रहे हैं या कितना डेथ हो रहा है, उसका अंडर रिपोर्टिंग हो रहा है, सही रिपोर्टिंग नहीं हो रही है, उसका इन्होंने हाईलाइट किया बेसिकली।
तो ग्लोबली अगर देख, भी देखा गया है, एमआईटी ने देखा था ग्लोबली पिछले साल जो कोविड पेंडेमिक हुआ था, तो ग्लोबली हम देखें तब भी जो है अंडर रिपोर्टिंग हर कंट्रीज में हो रही थी। अराउंड सेवन का इन्होंने कहा कि केसेस के केस में और 1.4 डेथ के केस में, मतलब कि अगर एक केस रिपोर्ट हो रहा है इसका मतलब समझ लीजिए सात पॉजिटिव केसेज हैं। डेथ एक रिपोर्ट हो रहा है इसका मतलब 1.4 डेथ्स हो रहे हैं कोविड के कारण। तो ये पिछले साल ग्लोबली जो है ऑन एन एवरेज देखा गया था। अब हम बात करते हैं इसमें हार्ड क्यों है कैप्चर करना, मतलब क्यों डिफिकल्ट है कोविड इन्फेक्शन और डेथ को रिपोर्ट कर पाना, आ, उसको मेजर कर पाना। तो इन्होंने कुछ कुछ रीजन बताया, जैसे कि एसिम्प्टोटिक इन्फेक्शन है उसको आप मेजर नहीं कर सकते हैं, कुछ एसिम्प्टोटिक है उसका टेस्टिंग नहीं हुआ है तो वो बच जाता है टेस्टिंग से, उसका रिपोर्टिंग नहीं होती है। Barriers to testing due to cost and travel time, तो कॉस्ट के कारण बहुत सारे लोग टेस्ट नहीं कर रहे हैं या टेस्टिंग नहीं हो पा रही है। इलेक्टेंस टू टेस्ट, बहुत लोग टेस्ट कराना ही चाहते हैं, कोई स्टिग्मा अटैच है क्योंकि आपको बंद कर दिया जाएगा, लोग आपसे मिलेंगे जुलेंगे नहीं, तो एक स्टिग्मा जो अटैच हो जाता है घर से फैमिली से, उसके कारण लोग टेस्ट नहीं कराते हैं। Limited availability of test, test भी बहुत शहरों में देखें आप तो अभी भी हमारे यहाँ टेस्ट जो किट्स है वो अवेलेबल नहीं है बहुत जगह, तो टेस्टिंग एक लिमिटेड हो पा रही है, जितनी होनी चाहिए उतनी नहीं हो पा रही है। आपको अगर टेस्ट कराना है तो सकता आपको तीन दिन बाद चार दिन बाद आप करा पाएँ। ऑप्टिंग ए फॉल्स निगेटिव, ये भी देखा गया अभी कि आरटीपीसीआर में भी बहुत सारे जो टेस्ट निगेटिव आ रहे हैं लेकिन वो पेशेंट जो है पॉजिटिव आ रहा है, बेसिकली सीटी स्कैन या अलग टेक्निक से देखा जा रहा है या उनको सिम्टम्स है या दोबारा टेस्ट करने पर पॉजिटिव आ रहे हैं। तो ये सब बेसिकली कारण है जिसके कारण जो है टेस्टिंग जो सॉरी इन्फेक्शन का जो केसेज है वो सही रिपोर्ट नहीं हो पा रहा है। ये कारण आप लिख सकते हैं डेटा को केस लेकर। अब डेथ जो क्यों कम हो रहा है, डेथ का रिपोर्टिंग कम क्यों हो रही है उसका अलग कारण है। कुछ जो है death outside health care facility घर पर ही हो जा रही है तो उसका रिपोर्ट नहीं हो पा रहा सही से। पोस्ट कोविड नाइन्टीन डेथ मतलब ठीक हो गए उसके बाद जो है आपका बेसिकली कोविड इन्फेक्शन के कारण ही आपका डेथ हो गया, तो उसको जो है प्री एग्जिस्टिंग कोमोर्बिडिटी का पता करके उसको कोविड में अकाउंट नहीं किया जाता है। इसके अलावा India also poor and delayed infrastructure in reporting of death and certifying the cause of death. तो ये भी इंडिया में अगर देखें तो डेथ को रिपोर्ट करना, उसको सर्टिफाई करना कि कोविड से है या किससे है, उसमें बहुत डिले होता है बहुत बार जो है, ओके इंफ्रास्ट्रक्चर वैसा नहीं है, पार्टिकुलरली रूरल एरिया में अगर हम देखें तो ये 2017 का इन्होंने एस्टिमेट दिया है कि one out of five deaths was medically reported. तो 2017 की बात कर रहे हैं, जबकि ठीक था तब उसमें देखा गया था कि पांच में से सिर्फ एक डेथ जो है उसको मेडिकली रिपोर्ट किया जाता था, उसको अकाउंट किया जाता था। तो अभी के केस में भी अगर हम देखें तो ज़्यादा इतना ओवरलोड है इंफ्रास्ट्रक्चर पे कि बहुत सारे डेथ जो है वो रिपोर्ट नहीं हो रहे हैं। तो ये जो basically allow just to know how dangerous, ये डेटा की क्यों ज़रूरत है, क्यों हमें चाहिए सही डेटा, तो इससे हमें पता चलता है कितना डेंजरस है डिजीज। पहली बात तो ये आप समझ सकते हैं, उसको आप टैकल कैसे करेंगे जब आप पता नहीं हुआ कितना वो डेंजरस है, कहाँ इन्फेक्ट कर रहा है, किस एरिया में इन्फेक्ट कर रहा है। दूसरा quantities, how many infection health system identifies, कितना इन्फेक्शन आप हेल्थ सिस्टम उसको ये देख रहा है, ये इससे show successful strategy surveillance strategy. तो अगर आप सही से सारे इन्फेक्शन को अकाउंट कर रहे हैं तो इसका मतलब सर्वेलेंस आपका अच्छा है, आप डिजीज को टैकल कर पा रहे हैं, आपको पता चल पा रहा है कहाँ पे बीमारी फैल रही है। तो इन्होंने कुछ मॉडल्स की बात की जिन्होंने कहा था कि अंडर रिपोर्टिंग हो रहा है। अगर इंडिया की बात करें, under reporting of cases between ten to twenty and death two to five. तो यहाँ पे पता है कि टू दस से बीस गुना कम जो है हम इन्फेक्शन को रिपोर्ट कर रहे हैं और दो से पांच गुना जो है डेथ जो है कम रिपोर्ट हो रही है। तो इन्होंने कैसे देखा बेसिकली इसको कैसे आइडेंटिफाई किया इस मॉडल को कि भाई दस से बीस गुना कम हो रहा है या डेथ दो से पांच गुना है। तो इन्होंने क्रॉस चेक किया सीरो सर्वे से। सीरो सर्वे में देखा गया कि तकरीबन जो तीसरा सीरो सर्वे हुआ था जनवरी में, उसमें देखा गया twenty one point five percent of जो इंडियंस है अठारह साल से ऊपर उनमें एंटीबॉडीज पाई गई है। इसका मतलब जो है approximately fifty nine percent of one point three six billion citizen जो है उनको इन्फेक्शन हुआ है। तो इसका मतलब 173 मिलियन एडल्ट्स ऑलरेडी इन्फेक्टेड है, जबकि रिपोर्ट जो है केसेज हम जो गवर्नमेंट रिपोर्ट कर रही है उसका मतलब 11 मिलियन केसेज ही है। इससे इन्होंने किया कि 17 गुना तकरीबन, 10 से 20 गुना तकरीबन केसेज कम रिपोर्ट हो रहे हैं। In other words only six percent of India Covid infection are reported. ये एक है। अब आते हैं डेथ का, इन्होंने कैसे अकाउंट किया कि दो से पांच गुना डेथ कम रिपोर्ट हो रहा है। इसका इन्होंने एक आइडिया बताया कि a way to capture to perform proper excess death calculation who die from any cause in given region and period. और जो कहीं किसी भी रीजन और पीरियड में उन्होंने देखा कोई भी अगर डेथ हो रहा है तो उसको कंपेयर किया हिस्टोरिकल ट्रेंड से कि उस एरिया में इन जनरल उस समय में कितने डेथ होते थे, उससे उन्होंने कंपेयर किया based on past few years. और उसके बाद उन्होंने ऑब्जर्व किया कि अगर कितना एक्सेस डेथ हो रहा है तो वो कोविड के कारण हो सकता है। तो ये बेसिकली एक मॉडलिंग है, स्टेटिस्टिकल मॉडलिंग है, जिसके बेसिस पर उन्होंने प्रेडिक्ट किया है कि इंडिया में इतना कम रिपोर्टिंग हो रहा है केसेस का। अब हम आते हैं यहाँ पर मैक्सिमम, उसके बाद उन्होंने कहा कि इंडिया यूएस को कंपेयर किया, तो यहाँ पे भी उन्होंने बताया कि कैसे टेस्ट कम रिपोर्टिंग हो रही है, तो टेस्टिंग कम हो रही है यहाँ पर। इंडिया में पॉजिटिविटी रेट अभी मैक्सिमम जो है पच्चीस परसेंट है और यूएसए में पंद्रह परसेंट देखा गया था, जबकि अगर हम सेवन डे एवरेज देखें, यहाँ ये देख रहे हैं आप फिगर में सेवन डे एवरेज अगर देखा गया इसमें कि टेस्टिंग और cases have grown at comparatively rate in US. तो यूएस में क्या क्या देखा गया कि जैसे जैसे टेस्टिंग बढ़ रही है तो उसी हिसाब से रिपोर्टेड केसेस भी बढ़ रहे थे सेम रेट पर। लेकिन इंडिया के केस में क्या है कि average testing reported cases on an average had been nearly five times higher than growth in testing. तो टेस्टिंग जितना ग्रोथ नहीं हुआ, मान लीजिए टेस्टिंग दस लाख से हमने पंद्रह लाख किया, लेकिन जो केसेज है वो उससे ज़्यादा ग्रोथ किया। टेस्टिंग तो आपने पाँच फिफ्टी परसेंट बढ़ाया, लेकिन केसेज जो है वो उससे ज़्यादा ग्रो कर रहे हैं, इसका मतलब आपने कम टेस्टिंग कर रहे हैं। तो यहाँ से भी उन्होंने अंदाज़ा लगाया कि जो रिपोर्टिंग है केसेस का वो कम हो रहा है। अब हम आते हैं इसमें आ, क्या हेल्प है ये डेटा का, तो इससे जो है हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि कितना हमें ऑक्सीजन या हॉस्पिटल बेड्स या बाकी चीज़ें जो हमें लगेगी, पीक कब होगा और ड्यूरेशन क्या होगा पेंडेमिक का, पेंडेमिक कब तक रहेगा। Without having more information, informative data, accurate projection are impossible. तो ये अगर डेटा सही नहीं होगा तो पॉसिबल जो प्रोजेक्शंस है उस सही नहीं होगा, आपका पॉलिसी डिसीजंस भी आप नहीं कर पाएंगे। Better for public and policy makers to gauge the true state of pandemic. तो अगर सही डेटा होगा तो आप सही स्टेट ऑफ पेंडेमिक समझ पाएंगे और उस हिसाब से गवर्नमेंट और जो हेल्थ अथॉरिटीज है वो डिसीजन ले पाएगी। तो ये इसका फायदा है सही डेटा का। नेक्स्ट आपका आर्टिकल है a one health approach that targets people and animal. तो ये बेसिकली उन्होंने कहा वन हेल्थ अप्रोच के बारे में बताया। वन हेल्थ हमने ऑलरेडी डील किया, देखा भी, पहले भी आर्टिकल्स आया था। तो वन हेल्थ बेसिकली क्या है कि आप सबका हेल्थ जो है, इसका, इस अप्रोच का मतलब है आइडिया का कि सभी का हेल्थ इंटरकनेक्टेड है, चाहे वो आदमी का हो, जानवर का हो या एनवायरनमेंट का। तो तीनों का हेल्थ इंटरकनेक्टेड है, मतलब किसी एक में अगर आ, प्रॉब्लम होता है, कुछ कंसर्न होता है, जैसे ह्यूमन हेल्थ होता है, तो उसका इफेक्ट एनिमल्स को भी होगा, एनवायरनमेंट को भी होगा। तो ऐसा नहीं कि अगर हम ह्यूमन हेल्थ को सिर्फ बचाने के लिए करें, रिसर्च करें तो हमें कुछ नहीं होगा, हमें जो है तीनों को एक साथ लेकर के चलना चाहिए। कोई भी पॉलिसी मेकिंग एंड डिसीजन जो है उसमें हमको हेल्थ कर लेकर, तो हमें तीनों का हेल्थ देखना चाहिए कि एनिमल हेल्थ भी सही रहे, ह्यूमन हेल्थ भी सही रहे और इन्वायरमेंट का हेल्थ भी सही रहे, मतलब इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन भी रहे। ये बेसिकली इन्होंने बताया है वन हेल्थ अप्रोच के बारे में। ये गवर्नमेंट का इन्होंने बताया कि क्या पॉलिसीज रहा है वो भी बताया इन्होंने। तो more than two third of existing emerging infectious disease are zoonotic. तो अभी जो भी हम देख रहे हैं डिजीजेज आ रहे हैं या अभी है, उसमें से दो तिहाई तकरीबन जूनोटिक डिजीजेज है। जूनोटिक डिजीज मतलब जो कि एनिमल से ह्यूमन में या ह्यूमन से एनिमल में ट्रांसफर हो सकते हैं, या सॉरी एनिमल से ह्यूमन में आए हैं, उसे हम कहते हैं जूनोटिक डिजीजेस। तो ये जो वायरस है या पैथोजन है, ये आसानी से अभी हम देख रहे हैं आजकल कि स्पेसीज बैरियर, मतलब एनिमल एक स्पेसीज है, ह्यूमन एक स्पेसीज है, तो जो स्पेसीज का बैरियर है वो आसानी से उसको आ, तोड़ करके ह्यूमन में घुस जा रहे हैं और यहाँ पे बीमारियां फैला रहे हैं। तो ये अभी देखने को मिल रहा है, इसीलिए हमें वन हेल्थ अप्रोच की तरफ जाने की जरूरत है ताकि हम एनिमल हेल्थ को भी सही से प्रोटेक्ट कर सके, ताकि हमारा हेल्थ भी मुझसे प्रोटेक्टेड रहेगा। अनदर कैटेगरी है आपका एंथ्रोपोजूनोटिक इन्फेक्शंस, जो कि ह्यूमन से एनिमल में ट्रांसफर हो रहा है। तो ये इसलिए इन्होंने कहा है कि दोनों तरफ से हमने देखने की जरूरत है ताकि ह्यूमन हेल्थ और एनिमल हेल्थ और इन्वायरमेंट हेल्थ को हमको एक साथ लेने की जरूरत है। कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ इन्होंने दिए हैं, निपा वायरस हो गया, इबोला हो गया आपका, मर्स हो गया, एवियन इन्फ्लुएंजा, ये सारे जो है एनिमल से ही हमारे में ट्रांसफर हुए हैं। तो बेसिकली जूनोटिक डिजीजेस हैं ये भी। इंडिया ने क्या किया बेसिकली अभी तक अगर हम कहें जूनोटिक डिजीज को लेकर के, तो इंडिया ने एक नाइनटीन एटीज़ में national standing committee on zoonosis establish किया गया था। फंड्स भी अभी सैंक्शन हुए हैं। Centre for one health at Nagpur में एक सेंटर बनाया गया वन हेल्थ पर रिसर्च करने के लिए, उसको देखने के लिए, पॉलिसी बनाने के लिए। डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल हस्बेंड्री जो है उन्होंने सेवरल स्कीम्स लॉन्च की है ताकि एनिमल डिजीजेस को कम किया जा सके। दो हज़ार पंद्रह से ये कर रहे हैं बेसिकली।
अभी जो है इनका प्लान है वन हेल्थ यूनिट जो है मिनिस्ट्री के अंदर में, यानी कि एनिमल हस्बेंड्री मिनिस्ट्री के अंदर में इसको सेटअप किया जाएगा, जो इसको देखेगा, पॉलिसी बनाएगा, रिसर्च करेगा इस पर। इसके अलावा क्या गवर्नमेंट कर रही है, capacity building for veterinarians. Veterinarian जो डॉक्टर होते हैं, वेटरनरी डॉक्टर जो कि एनिमल को देखते हैं, उनका कैपेसिटी बिल्डिंग अच्छे से उनको तैयार किया जा रहा है और नॉलेज, ताकि वो जो है जूनोटिक डिजीजेस को भी देख सके, उनको फैलने ना दे। Increase focus on vaccination against livestock, तो वैक्सीनेशन कराने का लाइव स्टॉक में भी उनको वैक्सीनेट कराने का, बहुत सारे लाइव स्टॉक जो है, पोल्ट्री जो है, जिनको वैक्सीनेट नहीं किया गया है तो उनको वैक्सीनेट कराने का, ताकि वो बीमारी ना फैला पाए एनी ह्यूमंस में। रेबीज का इन्होंने एग्जांपल दिया है, उस कितना खतरनाक है रेबीज भी, सिक्स बिलियन डॉलर तकरीबन इकोनॉमी को इफेक्ट करता है रेबीज के कारण ग्लोबली। तो मास डॉग वैक्सीनेशन गवर्नमेंट कर रही है, public education to render the country free of rabies. इसके अलावा ऑब्जर्व more than 7.7 million viruses circulating wild life and many of them are likely to be zoonotic. तो ये साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व किया तकरीबन 1.7 मिलियन वायरसेस जो है वाइल्ड लाइफ में है, जो कि वहाँ बैरियर क्रॉस करके ह्यूमन तरफ आ सकते हैं, तो उससे हमें बीमारियां फैल सकती है। तो ये चैलेंजेस जो इसको हमें देखने की जरूरत है, वन हेल्थ अप्रोच का इंपॉर्टेंस बताया इन्होंने कि क्यों वो जरूरी है। कुछ कुछ चैलेंजेस क्या क्या है भाई इसे डील करने के लिए, तो वेटनरी मैन पावर शॉर्टेज जो यहाँ पता है, कम डॉक्टर्स है वेटनरी के, ताकि एनिमल हेल्थ को देखने के लिए कम डॉक्टर्स हैं। Lack of information sharing between human and animal health institutions, जो अलग अलग इंस्टीट्यूशंस है, ह्यूमन हेल्थ इंस्टीट्यूशंस हो गए जो ह्यूमन हेल्थ पर रिसर्च करते हैं, एनिमल हेल्थ इंस्टीट्यूशन जो एनिमल हेल्थ पर रिसर्च करते हैं, तो दोनों के बीच में इंफॉर्मेशन शेयरिंग कम हो रही है, उतनी नहीं है, ताकि हम इंफॉर्मेशन शेयरिंग बढ़ाने की जरूरत है। Coordination on food safety at slaughter, distribution and retail facilities, तो फूड सेफ्टी यहाँ पे देखने की जरूरत है, जहाँ पे जो स्लॉटर हाउसेज है। तो ये बेसिकली चैलेंजेज है जिसको हमें दूर करने की जरूरत है ताकि जूनोटिक डिजीजेस को हम कम से कम कर सकें। तो ये बेसिकली उन्होंने ये zoonotic disease one health approach के ऊपर में लिखा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट। अभी बहुत बार जो कोविड को लेकर स्पेशली आप इसको नोट डाउन करें कि क्या क्या हमें करने की जरूरत है एनिमल हेल्थ के केस में, और एनिमल हेल्थ का तो आप देख ही रहे हैं, और वन हेल्थ अप्रोच होता क्या है, इसको हमें कैसे टैकल करने की जरूरत है। नेक्स्ट आपका जो आर्टिकल है ट्रांजिएंट हाई, ये बेसिकली जीएसटी को लेकर के है। जीएसटी का भी रोल ऑफ जो देखा गया कि मार्च में काफ़ी अच्छा जीएसटी कलेक्शन हुआ था, फिर अभी अप्रैल में कम हो गया है। तो इसे इन्होंने कहा है कि बेसिकली वीकनिंग डिमांड हो गया है। आ, उसके बाद मार्च में क्यों ज़्यादा हुआ था, क्योंकि फियर ऑफ इम्पेंडिंग लॉकडाउन के कारण लोग एडवांस परचेज बहुत सारे लोगों ने किए। तो बेसिकली इस बारे में बताया इन्होंने। तो अब यहाँ पे इन्होंने कहा है कि अभी जीएसटी काउंसिल को अपने कन्वेन करना चाहिए ताकि जीएसटी को सही से रेशनलाइज किया जा सके, टैक्स रेट को फिर से रेशनलाइज करने की जरूरत है, स्पेशली मेडिकल इक्विपमेंट्स पे अगर टैक्सेज हैं तो उसको कम करने की जरूरत है, और पेंडेमिक सप्लाई जो है बेसिकली ग्रोसरी जो भी है उसको हमें टैक्स कम से कम टैक्स रेट में रखने की जरूरत है, और issue of bringing fuel under GST. तो ये तीन इश्यूज को देखने के लिए जीएसटी काउंसिल को कन्वेन करना चाहिए।
नेक्स्ट आपका आर्टिकल द न्यूक्लियर चैलेंज, ये बेसिकली नॉर्थ कोरिया और यूएस का रिलेशन को लेकर के है। तो नॉर्थ कोरिया ने फिर अभी जो है बेसिकली हॉस्टाइल रिलेशन दोनों के बीच में शुरू हो गया है। तो यहाँ पर बताया गया कि क्या क्या नॉर्थ कोरिया और यूएसए के बीच में रिलेशन रहा है न्यूक्लियराइजेशन को लेकर के, तो कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है आपका एग्जाम के लिए। नेक्स्ट आपका central vistas work get north. तो सेंट्रल विस्टा जो प्रोजेक्ट है आप जानते होंगे, जिसमें कि इंडियन पार्लियामेंट बनाना है नया, प्राइम मिनिस्टर का रेसिडेंस है, कॉमन सेक्रेटेरिएट बनाने की बात है, कॉमन कॉन्फ्रेंस सेंटर है और स्पेशल एसपीजी के लिए स्पेशल बिल्डिंग है, वाइस प्रेसिडेंट इनक्लेव है। तो ये बेसिकली सेंट्रल विस्टा का एक पार्ट है दिल्ली में लुटियंस के अंदर में। इसका इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री से इसको क्लियरेंस मिल गया है और ये जो सीपीडब्ल्यूडी इसको बनाएगी, इसका ये टेंडर करेगी, दूसरे एजेंसी बनाएंगी इसको। तो ये सेंट्रल विस्टा काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, इसके बारे में हम डिटेल में समझ ले और इसको नोट डाउन कर ले कि क्या क्या इसके अंदर में आएगा, कहाँ पे होगा ये और कौन कौन एजेंसी इसमें इन्वॉल्व है। नेक्स्ट आपका जो article NEET PG put off for four month. तो ये गवर्नमेंट ने कल डिसाइड किया कि मैन पावर शॉर्टेज जो है उसको लेकर के एक इंपॉर्टेंट डिसीजन उन्होंने लिया कि नीट जो एग्जाम होता है पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल एडमिशन के लिए, पोस्ट ग्रेजुएट स्टडी के लिए, उसको पोस्टपोन कर दिया है तकरीबन चार महीने के लिए एटलीस्ट, <clears throat> मतलब अगस्त के पहले ये नहीं होगा। और जो मेडिकल इंटर्न्स हैं उसको कोविड नाइन्टीन मैनेजमेंट ड्यूटी के लिए लगाया जाएगा, क्योंकि ह्यूमन रिसोर्सेज जो कम पड़ रहे हैं, डॉक्टर्स के रिक्वायरमेंट है, तो उसके लिए इनको यूज किया जाएगा। इसके अलावा फाइनल ईयर एमबीबीएस स्टूडेंट जो है उनको भी डिप्लॉय किया जा सकता है। इन्होंने स्टेट्स को बेसिकली कहा है कि आप उनको डिप्लॉय कीजिए टेली कंसल्टेशन के लिए और monitoring of mild covid cases के लिए फाइनल ईयर एमबीबीएस स्टूडेंट को आप डिप्लॉय कीजिए ताकि शॉर्टेजेज है उसको हम भर सकें। तो allow deployment of medical interns in COVID management duty under supervision of their faculty. So उनके फैकल्टी सुपरविजन में इनको ड्यूटी पे लगाया जाए ताकि ह्यूमन रिसोर्स का जो मेन एक माना जा रहा है कि ह्यूमन रिसोर्स हमारे पास कम है, तो उसको हम कैसे भर सकते हैं, तो इस तरफ से हम उसको भर सकते हैं। उसके अलावा nurses with BSc and GNM qualification may be deployed for full time COVID duty. ये भी गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि इनको भी हम फुल टाइम कोविड ड्यूटी के लिए लगाए जाएंगे। तो इससे फायदा क्या होगा इनको, बेसिकली इनको इंसेंटिव भी दिया गया है मोटिवेशन के लिए। तो जो फोर्थकमिंग रेगुलर गवर्नमेंट रिक्रूटमेंट होगी उसमें उनको प्रेफरेंस दिया जाएगा, प्रायोरिटी दी जाएगी अगर वो सौ दिन का मिनिमम कोविड ड्यूटी करते हैं तो। तो ये बेसिकली, और उसके अलावा इंश्योरेंस स्कीम जो गवर्नमेंट का हेल्थ केयर वर्कर्स के लिए, वो इनके इनके लिए भी, ये भी उसमें कवर होंगे। तो ये है ना एक इंपॉर्टेंट डिसीजन है कि ह्यूमन रिसोर्स जो कम पड़ रहे हैं, डॉक्टर्स का कमी है, नर्सेज की कमी है, उससे कैसे हम लड़े, उसके लिए गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया है। नेक्स्ट हम आते हैं India Covid tally crosses two crore. तो इंडिया का जो कोविड केसेज है बेसिकली दो करोड़ हम केसेज क्रॉस हो गया है। दो करोड़ दो लाख पचहत्तर हजार छः सौ निन्यानवे जो केसेज इंडिया में रिपोर्ट हुए हैं आज तक। तो इस यूएसए से बाद हम दूसरे कंट्री है जिसने ये जो लेवल है क्रॉस किया है इंडिया ने।
पिछले दिन बात करें तो साढ़े तीन लाख केसेस रिपोर्ट हुए थे, पंद्रह लाख टेस्ट हुआ है तकरीबन। तो ये बेसिकली कोविड का डेटा है। नेक्स्ट आपका आर्टिकल है factory output growth decelerate PMI. तो पीएमआई जो इंडेक्स है आपका परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स, इसको आईएचएस मार्केट इंडिया मैन्युफैक्चरिंग जो है वो करती है। इंडिया आईएच आईएचएस मार्केट जो है इसको सर्वे को कंडक्ट कराती है। इन्होंने देखा है कि फैक्ट्री आउटपुट जो है वो डिसलेट कर सकता है, ग्रोथ जो है कम हुआ है। 55.5 जो है ये इसका जो सर्वे है इसमें मेजर किया गया 55.5 जो है, पिछले महीना जो रीडिंग था इसका 55.4 था, तो ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं है। इसका मतलब पीएमआई में जो है इसका 50 से ऊपर अगर आता है सर्वे का रैंकिंग तो इसका मतलब एक्सपेंशन देखा जा रहा है, और पचास से कम आता है इसका मतलब कॉन्ट्रैक्शन है। तो पीएमआई के बारे में पहले भी डिस्कस किया था, इसको मैं फिर से डिटेल में बता देता हूँ आपको। प्रीलिम्स के लिए और मेंस के दोनों में आप इसको यूज कर सकते हैं। तो basically indicator of business activity है, मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस सेक्टर में कैसा बिजनेस है हो रहा है उसको मेजर करता है। ये सर्वे बेस्ड है, मतलब सर्वे किया जाता है लोगों से, जो मैन्युफैक्चरर्स है या सर्विस सेक्टर में जो इन्वॉल्व है लोगों को, उनसे पूछा जाता है, उनका ओपिनियन लिया जाता है about changes in their perception, उनके परसेप्शन में क्या चेंजेज हुआ है, कुछ की बिजनेस वेरिएबल्स को लेकर के ऑर्डर्स बढ़े हैं, आउटपुट क्या उनका बढ़ा है, एम्प्लॉयमेंट क्या बढ़ा या घटा है, स्टॉक कैसा है परचेज का, मतलब कि आप परचेज करके स्टॉक कर रहे हैं, क्या है आपका स्टॉक, स्टॉक का भी स्टेटस क्या है फ्रॉम ए मंथ बिफोर, पिछले महीने के मुकाबले इस महीने कैसा रहा है। तो ये बेसिकली सर्वे से ये डेटा लेते हैं लोगों से पूछ करके। Calculated separately for manufacturing and service sector and then a composite index is constructed. तो दोनों के लिए अलग अलग ये कैलकुलेट करते हैं, उसके बाद कंपोजिट उसको डिस्प्ले करते हैं। ये जीरो से सौ का बीच में इसका नंबर आता है। पचास से ऊपर इसका मतलब एक्सपेंशन हुआ है compare to previous month, previous month के कंपेरिजन में इस महीने कुछ एक्सपेंशन इन्होंने देखा है आ, सर्वे में। पचास से अगर कम रहता है इसका मतलब कि कॉन्ट्रैक्शन देखा गया पिछले महीने के मुकाबले इस महीने कॉन्ट्रैक्शन है इकोनॉमी में। और पचास इंडिकेट नो चेंज। ये PMI of previous month is higher than PMI of current month, it represent economy is contracting. तो ऐसे हमने देखा अभी पिछले महीने कितना था, 55.4 था मार्च में, इस महीना 55.5 है, तो अप्रोक्सीमेटली सेम है। तो कॉन्ट्रैक्शन देखने की उम्मीद है इनको लोगों को। Usually release at start of every month, जैसे अभी मई का स्टार्ट है तो स्टार्ट ऑफ मंथ में ये इसको हर महीना रिलीज किया जाता है। तो ये बेसिकली पीएमआई के बारे में ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों में आप इसको लिख सकते हैं, नोट उसके लिए बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था आज का Hindu Newspaper analysis. होप आपको वीडियो अच्छा लगा, जरूर उसको लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, टेलीग्राम पे आप शेयर कर सकते हैं। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। सब्सक्राइब करके आप जो है बेल नोटिफिकेशन दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। आप उसको सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम पे इसका पीडीएफ भी आप ले सकते हैं, कोरा पे मुझे आप फॉलो कर सकते हैं। Thank you friend.